Akshay kumar की फिल्म sarfira रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर धड़ाम हो चुकी है। sarfira ने पहले दिन सिर्फ 2.5 करोड़ की कमाई की है। पिछले 15 साल में ये akshay kumar के करियर की लोएस्ट ओपनिंग है। अब दूसरे दिन के कलेक्शन को लेकर भी कई तरीके की खबरें जो है वो सामने आ रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक भले ही दूसरे दिन फिल्म की कमाई में इजाफा हुआ है, मगर फिर भी फिल्म की कमाई बहुत ही ज्यादा नहीं है। फिल्म ने दूसरे दिन 4 करोड़ 25 लाख की कमाई की है। फिल्म की कमाई में 70% इजाफा हुआ है। आपको बता दें, sarfira के दूसरे दिन के कलेक्शन के ऑफिशियल आंकड़े अभी सामने नहीं आए हैं, मगर फिल्म दूसरे दिन लगभग 5 करोड़ कमाती है तो अब फिल्म का टोटल कलेक्शन लगभग 7 करोड़ हो जाएगा। आपको बता दें, रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फिल्म का बजट तकरीबन 100 करोड़ का है। akshay kumar की sarfira के साथ कमल हसन की इंडियन 2 भी रिलीज हुई है। ये फिल्म 150 करोड़ के बजट में बनी है। इस फिल्म ने पहले दिन लगभग 26 करोड़ का कलेक्शन किया। वहीं रिपोर्ट्स है कि फिल्म ने दूसरे दिन लगभग 17 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। आपको बता दें, अक्षय की पिछली कुछ रिलीज Movies को भी अच्छा रिस्पॉन्स फैंस की तरफ से नहीं मिला है। उनकी बिग बजट फिल्म में बड़े मियां छोटे मियां फ्लॉप हो गई। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ भी मेन लीड रोल में थे। वहीं अक्षय भी मिशन रानीगंज, रक्षाबंधन, सम्राट पृथ्वीराज, बच्चन पांडे और सेल्फी भी फ्लॉप रही थी और राम सेतु एवरेज थी। 2022 से akshay kumar ने सिर्फ एक सुपरहिट फिल्म दी है और उसका नाम है ओ एम जी 2। इस फिल्म में अक्षय के अलावा पंकज त्रिपाठी मेन लीड रोल में थे। फिल्म की स्टोरी पंकज त्रिपाठी और उनके बेटे के इर्द गिर्द ही बुनी गई थी। वेल, आपका akshay kumar की मूवी sarfira के बारे में क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।